हलो दोस्तो मेरा नाम शुरूब आज की इस वीडियो में मैं आप करता हूँ और डी एसेसबी की तरफ से बिल्गुल अभी जो नया नोटिस आया उसके बार में पूरी डीटेल पूरी वीडियो आने तक देखते रहा ना वीडियो अच्छे लगे तो यार चैनल जरूर सब्साइब कर देना हो सकता है तो वीडियो को शेर भी कर देना आपको पता हुआ डी एसेसबी का भी परसो एक्जाम कैलेंडर आता जिसमें डी एसेसबी ने बताया था जो इसकी नह यहां पर दे रखा है 802 बटावाइस कंबाइंड एक्जाम में यह मैं आपको पहली बता दिया है ठीकि ओपनिंग और अप्लिकेशन आप देख सकते हो 10 जनवरी 2022 से लेके 9 फरवरी 2022 सक आप यहां पर फर्म बार सकते हो ठीकिए उसी के साथ यहां पर देख सकते है जो वेक EDMC में देख लेएं टोटल यहां पर 11 एक एंसी तो ऐसे इनों ने यहां पर डेपार्टमेंट वाइस बता रहा है जिससे इसका टाइम बच जाएगा तो यहां पर इनोंने आप जो इसे क्या नाम है डेपार्टमेंट वाई जो पोस्ट को दिया है यहां पर जैसे आप इसा नहीं है सब में क्वालिफिकेशन सब में सेम नहीं है वो अलग-अलग डिपेंट करता है डिपार्टमेंट वाई टेक है यहां पर देख लेते हैं जैसे यहां पर सेम क्वालिफिकेशन है अगर हम यहां पर देख सकते हो तो यहां पर भी सेम है यहां पर भी सेम है ले और ये तीन हो, कहां पर ही है हमारा EDMC, NDMC और SDMC में है तो इस वजय से यहाँ पर Depend करता है department कॉन सा downstairs में किस सरीके का काम होता है, क्या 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 काम आएगा क्यों जो मैंने आपको बताया, पोस्ट यहां पर यही है, दीक है, आप सो इलेक्ट्रिकल और क्या नाम है आपका जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल पोस्ट यहां पर यही है, बस इसके अंदर जो डिपार्टमेंट है, इन्होंने उसे अलग-अलग के टेग्राइशन के लिए इन्हें नंबर दे रहा है, जिसे 802 बटा 01, क्योंकि जो पूरी पोस्ट कोड है, जो पूरी पोस्ट है, इसका जो पोस्ट कोड है, 802 बटा 22, इसके अंदर इन्होंने यहां पर ऐसे section बना रखे, आप देख सकते हैं, यहां पर सबका eligibility criteria और इन्होंने यहां पर detail भी दे र